हिंदी साहित्य के इतिहास का कालखंड है रीतिकाल, और रीतिकाल के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन्हीं की श्रृंखला हम यहाँ पूरी कर रहे हैं। ये सारे ही प्रश्न आपकी प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हैं, चाहे वो आरएस हो, यूपीएससी हो, कॉलेज लेक्चरर हो, फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो, जो भी एग्ज़ाम आपके हिंदी साहित्य से जुड़े हुए हैं उन सभी में इसी प्रकार के प्रश्न आपसे बार-बार पूछे जाते हैं। तो आपको क्या करना है, इन प्रश्नों को आप अपने रजिस्टर के अंदर नोट डाउन करेंगे और इन प्रश्नों की व्याख्या भी हम साथ-साथ आपको बताएंगे। तो आप उनको उस आंसर के नीचे दो लाइन में, तीन लाइन में जो व्याख्याएं बताई जाती हैं उन्हें भी आप अपने रजिस्टर के अंदर नोट डाउन करेंगे। चूँकि B.A 2nd Year के पाठ्यक्रम के अंदर आपके रीतिकाल का पूरा पोर्शन लगा हुआ है, तो इसलिए ये हर एक प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए संभावित प्रश्नों की श्रेणी के अंदर आता है। तो जैसे जैसे मैं आपको बताती जाऊँ, आपको इनके नोट्स बनाने हैं या इन प्रश्नों को आप अपने रजिस्टर के अंदर उतारेंगे। ठीक है, तो हमारा अगला प्रश्न है आज का, क्लिष्टत्व दोष का एक उदाहरण लिखिए। तो पहले तो हमें ये जानना है कि क्लिष्टत्व दोष होता क्या है। काव्य के अंदर जिस प्रकार से गुण होते हैं उसी प्रकार से कुछ दोष होते हैं। दोष क्या होते हैं? जब काव्य को हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो जब उन काव्य को पढ़ते और सुनते समय किसी भी प्रकार की बाधा उत्पन्न होती है, जो रस का प्रवाह होता है उसके अंदर बाधा उत्पन्न होती है, तो वहाँ पर हम काव्य दोष को मानते हैं। तो यदि आपसे क्लिष्टत्व जो काव्य दोष है उसकी परिभाषा पूछी जाए, उसकी डेफिनेशन पूछी जाए, तो आपको क्या लिखना है कि जब अर्थ सहज ही समझ में ना आए, अर्थ को समझने के लिए बहुत ज़्यादा श्रम करना पड़े, ठीक है, जहाँ पर अर्थ आपको सहजता से समझ में नहीं आता, अर्थ को समझने के लिए आपको बहुत मशक्क़त करनी पड़ती है, तो वहाँ पर क्लिष्टत्व काव्य दोष होता है। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है कि सारंग ले सारंग चलियो, सारंग पूगो आए, सारंग सारंग में दियो, सारंग सारंग माए। अब यहाँ पर सारंग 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 यानी कि सात बार सारंग शब्द का प्रयोग हुआ है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो रसास्वादन होता है काव्य का, उसमें हमें बाधा का अनुभव हो रहा है। तो इस बाधा को देखते हुए हमें यहाँ पर कौन सा दोष नज़र आ रहा है? क्लिष्टत्व काव्य दोष। ठीक है, तो अगर आपसे मैं अर्थ की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए, पहले सारंग का अर्थ तो यहाँ पर घड़ा है, दूसरे सारंग का अर्थ यहाँ पर सुंदरी है, जो तीसरा सारंग है इसका अर्थ है बादल या फिर वर्षा, चौथे सारंग का अर्थ है यहाँ पर वस्त्र या धोती या साड़ी जो होती महिलाएं पहनती हैं, पांचवें सारंग का अर्थ है यहाँ पर घड़ा, छठे सारंग का अर्थ है यहाँ पर सुंदरी और सातवें सारंग का अर्थ है यहाँ पर सरोवर। यदि हम इसकी अर्थ की बात करें तो धोती यानी कि साड़ी को भीगु जो भीगने से बचाने के लिए घड़े में दिया किसने? सुंदरी ने, और स्वयं जल में उतर गई। तो इस प्रकार का ये उदाहरण है, परंतु जब हम इस उदाहरण को समझने का प्रयास करते हैं तो कहीं ना कहीं जो रस की जो एक प्रवाह होती है, जो रिदम होती है, वो टूटती है। तो यहाँ पर क्लिष्टत्व काव्य दोष है।
अगला आपका प्रश्न है, लक्षणा शब्द शक्ति का एक उदाहरण लिखिए। आपको ज्ञात होगा कि जो शब्द शक्ति है वो तीन प्रकार की है, लक्षणा शब्द शक्ति और व्यंजना शब्द शक्ति और एक अभिधा शब्द शक्ति, ठीक है। तो लक्षणा शब्द शक्ति होती क्या है? यदि हम इसकी परिभाषा की बात करें तो जो मुख्यार्थ है या फिर वाच्यार्थ में बाधा आने पर जब शब्द से गुण, क्रिया आदि के आधार पर अन्य अर्थ ग्रहण किया जाए तब लक्षणा शब्द शक्ति होती है। जैसे यहाँ पर हमसे उदाहरण पूछा है, राजस्थान जाग उठा। अब राजस्थान जाग उठा से क्या तात्पर्य? राजस्थान कोई व्यक्ति विशेष तो है नहीं, तो यहाँ पर कहा गया है कि राजस्थान के लोग जाग उठे, राजस्थान के निवासी जाग उठे, ठीक है।